जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम जीके के टॉप 40 मिक्सिंग प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे जो कि स्पेशली इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके 25 जुलाई वाले एग्जाम के लिए। आज प्रश्नों की संख्या आपके पता है 24 रहेगी। आपके लिए जो टारगेट रहेगा 35 क्वेश्चन का टारगेट रहेगा। नए स्टूडेंट के लिए टारगेट जो है 30 क्वेश्चन का रहेगा। और ये याद रखें, ये सभी प्रश्न आर्मी के सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखना है। जो भी किसी भी क्वेश्चन का डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर एक इंपॉर्टेंट है, गुलाबी नगर किस शहर को कहा जाता है? Which city is called the pink city? गुलाबी शहर या फिर गुलाबी नगर किसे कहा जाता है? राजपुर, जयपुर, कोल्हापुर या फिर गुलाबपुर को। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो सिंपल सा आंसर है ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर रहेगा जयपुर को जो है राजस्थान गुलाबी शहर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो इंपॉर्टेंट है, माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? In which city is the Mount Everest located? Bharat, चीन, तिब्बत या फिर नेपाल। अगर पता नहीं है तो बता दूं, माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंची चोटी है जो कि किस पर पड़ती है? ये आपकी नेपाल में पड़ती है। और विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी आपकी के टू है। भारत की सबसे ऊंची चोटी के के टू मान सकते हैं। और तीसरी सबसे ऊंची चोटी जो आपकी आती है वो है कंचनजंगा। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, भारत में मतदाता की न्यूनतम आयु कितनी होती है? What is the minimum age of voters in India? Bharat में मत डालने की जो कम से कम आयु होती है वो कितनी होती है? 18 वर्ष, 17 वर्ष, 21 वर्ष या फिर 20 वर्ष में। क्वेश्चन अलग अलग टाइप से पूछा जाता है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। बिल्कुल से ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा 18 वर्ष। चलिए यहां से आपके लिए एक क्वेश्चन होमवर्क कर पूछ लेते हैं कि आपको बताना है भारत में मत डालने की अधिकतम आयु कितनी होती है। मैक्सिमम एज आपको बतानी है कितनी होती है। चलिए ऑप्शन आपको रहेंगे 18 वर्ष, 100 वर्ष, 110 वर्ष, 125 वर्ष और इनमें से कोई नहीं या फिर कोई सीमा नहीं है। क्वेश्चन नंबर चार आपका देखते हैं, भारत में किसके द्वारा अंग्रेजी शिक्षा लागू करी गई थी? यहाँ पर कुछ स्टूडेंट जो हैं इसका गलत आंसर बताएंगे, पर जल्दी से आंसर बताइए सही आंसर क्या रहेगा। भारत में किसके द्वारा अंग्रेजी शिक्षा लागू करी गई थी? अब याद रखें लागू करी गई थी। Why whom was the English education introducing in India? Option आपके हैं William Bentinck, Lord Dalhousie, Lord Dufferin या इनमें से कोई नहीं।
तो इसका राइट आंसर रहेगा option number A Lord William Bentinck, ठीक है। अगर आप लॉर्ड मैकॉले बता रहे हैं तो क्वेश्चन नंबर तेरह आप चेक कर लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह आपको चेक करना है, दोनों क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंट है और दोनों क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारत में लागू जो करी थी किसने करी थी? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच है, तेराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को किसने हराया था? तो आपका तेराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। पृथ्वीराज चौहान को किसने हराया था? मोहम्मद गोरी ने हराया था, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले साल ही क्वेश्चन पूछा जा चुका है। Who is called the Napoleon of India? Mahatma Gandhi, Chandragupta, Samudragupta या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। अब इसके शासनकाल की बात कर लेते हैं तो 335 के लेकर 375 के लगभग, ठीक है, इस काल में जो है आपका समुद्र, माफ करें, कह सकते हैं ये काल जो था ये समुद्रगुप्त का काल था। क्वेश्चन नंबर सात है, लोकमान्य के नाम से किसे जाना जाता है? ये क्वेश्चन इसी साल पूछा गया है, लोकमान्य के नाम से किसे जाना जाता है? Who is now as Lokmanya? Gopal Krishna Gokhale, Dayanand Saraswati, Madan Mohan Malviya या फिर बाल गंगाधर तिलक। चलिए जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी बता रहा है बिल्कुल राइट आंसर बता रहा है, बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, गिरी राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? और याद रखें क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि गिरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपका शेरों के लिए प्रसिद्ध है। और गिरी आपने ध्यान से सुना होगा, ठीक है। तो गिरी राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? गुजरात में, राजस्थान में, पश्चिम बंगाल में या फिर अरुणाचल प्रदेश में? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा, गुजरात राज्य में स्थित है। और ये किसके लिए फेमस है? ये आपके शेरों के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सत्यमेव जयते शब्द हमारे राष्ट्रीय प्रतीक में कहां से लिया गया है? जो सत्यमेव जयते है ये कहां से लिया गया है? गीतांजलि से, मुंडकोपनिषद से, भगवत गीता से या फिर रामायण से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन हर बार आपको एग्जामिनर जो है सेम क्वेश्चन नहीं पूछेगा, थोड़ा सा पैटर्न चेंज कर देगा क्वेश्चन का। तो याद रखते हैं, सीधा पूछा हुआ सत्यमेव जयते तो आपको कुछ याद रखना है, राष्ट्रीय प्रतीक में है या किस में है, सीधा निशान मारना है आपको मुंडको उपनिषद में, यानी सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बीस का राइट रह जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, भारत के तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तथा इसे कब अपनाया गया था? अब यहां से हमने दो क्वेश्चन आपके ऐड कर लिए हैं, तो याद रखें करीबन हम 50 क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे इन 40 क्वेश्चन से, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपके रहेगी।
तो अनुपात तो आप सभी को पता होगा तीन अनुपात दो है। तो इसे अपनाया कब गया था, जल्दी से बताइए। 22 अप्रैल, ठीक है, अप्रैल है, अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को, 1948 को, उन्नीस सौ उनचास को या फिर 1950 को। अब जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए भारतीय तिरंगे को कब अपनाया गया था। बिल्कुल से ऑप्शन नंबर ए जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर बता रहे हैं। इसका अनुपात होता है तीन और दो का। इसे जो है 22 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। और बहुत प्यारा हमारा झंडा है, राष्ट्रीय फ्लैग है। क्वेश्चन है कारगिल युद्ध किस वर्ष हुआ था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कारगिल युद्ध से संबंधित जो आपका ऑपरेशन था वो ऑपरेशन का नाम क्या था, ऑपरेशन विजय। ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से अब जो है एग्जाम में पूछा जा सकता है। कारगिल युद्ध in in which year did the Kargil war take place, तो हुई किसके बीच थी, भारत और पाकिस्तान के बीच हुई थी कारगिल वॉर, ठीक है। और ये आपकी जीता कौन था, भारत जीता था उन्नीस सौ निन्यानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ निन्यानवे में ये हुई थी, जिसमें आपके पीवीसी हिमाचल में पीवीसी किसे मिला था आपको बताना है, कारगिल में, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। ये दिल मांगे मोर उनसे ही जुड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है? In which city Jallianwala Bagh is located? Jalandhar, Ludhiana, Amritsar या फिर चंडीगढ़। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। जलियांवाला बाग कहां पर स्थित है? तो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, कहां पर स्थित है? अमृतसर, ठीक है, अमृतसर में स्थित है। अमृतसर कहां? पंजाब में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 13 है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? ठीक है, शुरुआत किसने करी थी? पर वहां पर क्वेश्चन क्या पूछा गया था, ठीक है, वहां पर क्वेश्चन अलग था, यहां पर क्वेश्चन आपका अलग है। किसके द्वारा शुरू करी गई थी, शुरुआत किसने करी थी? ठीक है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने करी थी? तो यहाँ पर अंग्रेजी शिक्षा जो है किसने शुरुआत करी थी? Option number A right answer रह जाएगा, मैकॉले द्वारा जो है इसकी शुरुआत करी गई थी। और अब तक आपने क्वेश्चन नंबर 4 नहीं देखा, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 4 को देख लें। वहां पर पूछा हुआ था लागू किसके द्वारा करी गई थी? तो अंग्रेजी शिक्षा लागू लॉर्ड कैनिंग द्वारा करी गई थी और शुरुआत करने का श्रेय किसे जाता है? लॉर्ड मैकाले को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? अगर आपको पिछले क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है तो याद रखना है, सती प्रथा पर सबसे ज्यादा प्रयास किसने करे थे? राजा राममोहन राय ने करे थे। और किसके समय सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा था और ये किसने लगाया था? ठीक है, इस तरह से ये क्वेश्चन आपका दो पार्ट में डिवाइड है। तो जल्दी से बताइए पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? When did the first battle of Panipat take place? Option आपके सामने है 21 अप्रैल 1526, 26 अप्रैल 1526 मई को, या फिर आपका अगस्त को, ठीक है। आठवां मंथ मेरे ख्याल से अगस्त ही होता है, ठीक है। सात लगा हुआ जुलाई और अगस्त में, ठीक है, या 21 अगस्त 1526 को। अब आपको पता 1526 में आपकी पानीपत की लड़ाई हुई थी, किसके बीच? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें बाबर जीता था। और ये पहला युद्ध हुआ कब था आपका? 21 अप्रैल 1526 को हुआ था, ठीक है। 21 अप्रैल 1526 को हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट रह जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है, झीलों का शहर किसे कहा जाता है? Which is called the city of lake. अब दो क्वेश्चन यहां से पूछते हैं, झीलों का देश किसे कहा जाता है और झीलों का शहर किसे कहा जाता है? तो भारत में झीलों का शहर सिटी ऑफ लेक्स किसे कहा जाता है? जबलपुर को, जयपुर को, उदयपुर को या फिर परागपुर को। अब परागपुर की बात करें, परागपुर हमारा हिमाचल में आता है, कांगड़ा में आता है। यहाँ से भी आपका फेस्टिवल एक पूछा जाता है जो कि इंटरनेशनली होता है। अब यहाँ से क्वेश्चन क्या आएगा, तो झीलों का शहर किसे कहा जाता है? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहेगा, उदयपुर को। उदयपुर को झीलों का शहर कहा जाता है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछोला झील किस राज्य में स्थित है? अब नाम अजीब सा है, क्वेश्चन में पूछ सकता है आपके, in which state is Pichola lake is located? Gujarat, Madhya Pradesh, Rajasthan या फिर सिक्किम में। जल्दी से बताइए पिछोला झील जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर बता रहे हैं, राजस्थान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 17 है, झीलों का देश किसे कहा जाता है? क्वेश्चन आ गया आपका, झीलों का देश किसे कहा जाता है? Which is called the country of lakes? Switzerland, Finland, Auckland या फिर नीदरलैंड। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर रहेगा, फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्न में से किसे हाई टेक सिटी के नाम से जाना जाता है? Which of the following is now as high tech city? Allahabad, Hyderabad, Lucknow या फिर मुंबई। जल्दी से बताइए हाई टेक सिटी के नाम से किसे जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर बता रहे हैं, हैदराबाद को क्या कहा जाता है? हाई टेक सिटी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 इंपॉर्टेंट है, garden city, IT city, silicon city तथा स्पेस सिटी के नाम से जाना जाता है। Garden city, IT city, silicon city या सिलिकॉन वैली भी हम इसे कहते हैं, या फिर स्पेस सिटी। तो सीधा आपको याद है Silicon Valley, space city Bengaluru, Silicon Valley Bengaluru, IT city, ठीक है। यानी सबसे ज्यादा आईटी सेक्टर में जो आपको जॉब मिलती है वो कहां पर मिलती है? बेंगलुरु में मिलती है। और गार्डन सिटी के नाम से भी किसे जाना जाता है? बेंगलुरु को जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट कर लें। क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने है, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? Ujjain is situated on the bank of which river? Godavari, Ganga, Gomti या फिर क्षिप्रा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, मैच कर लें, क्षिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है उज्जैन। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है, यूएनओ सुरक्षा परिषद में सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? जो सुरक्षा परिषद है यूएनओ का, उसमें कुल कितने सदस्य हैं? आपको पता होगा 5 जो है परमानेंट मेंबर आपके होते हैं, 10 जो होते हैं टेम्परेरी मेंबर आपके होते हैं, स्थायी सदस्य और अस्थायी सदस्य। और भारत जो है वर्तमान में यूएनओ का क्या है? अस्थायी सदस्य है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए? टोटल आपके 15 हो गए, यानी option number C right answer रहेगा। What is the total member of the UNO security council? कितने हो जाएंगे? 15 आपके हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 22 है, वाटरलू किस देश में स्थित है? वाटरलू एक प्रकार की लड़ाई थी आपकी, ठीक है, वाटरलू की लड़ाई, तो इसे आप जानते होंगे। तो ये किस देश में स्थित है? इंडोनेशिया, चीन, बेल्जियम या फिर Finland. In which country is Waterloo located? तो ऑप्शन नंबर सी राइट कर लें, बेल्जियम में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 23 है, इंडोनेशिया की राजधानी कौन सी है? What is the capital of Indonesia? Most important question. Jakarta, Congo, langur या फिर वर्लिस। अब लंगूर आपको बतानी, चलिए आपको लिए एक और क्वेश्चन होमवर्क रहेगा। लंगूर या फिर रंगून जो है ये किस देश की राजधानी है? और इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही दोस्तों, जकार्ता जो है ये इंडोनेशिया की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर 25 है, प्रिंटिंग प्रेस की खोज किसने करी थी? Who invented the printing machine? Johannes Gutenberg, Newton, Waterman या फिर नेपोलियन हिल्स। प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किसने किया था? बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, होआंस गुटेनबर्ग द्वारा जो है प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया गया था। कब? 1440 के लगभग, ठीक है, करेक्ट डेट मुझे नहीं पता, माफ करें, करेक्ट ईयर पता नहीं है, 1440 के आसपास करा था। क्वेश्चन नंबर 25 है, पहला विश्व युद्ध कब हुआ था? When did the first world, world war happen?
1924 से लेकर 28, 24 से लेकर 18, 14 से लेकर 18 या फिर 20 से लेकर 24। तो पहला विश्व युद्ध जो है कब हुआ था? 1914 से लेकर 1918 के बीच हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, मोहनजोदड़ो की खोज किसने करी थी? मोहनजोदड़ो की खोज किसने करी थी? Who discovered the Mohenjodaro? Rakhal Das Banerjee, Dayaram Sahni, Amalananda Ghosh या फिर इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल से आर डी बनर्जी, ठीक है, आर डी बनर्जी भी रख सकते हो या फिर रखाल दास बनर्जी द्वारा मोहनजोदड़ो की खोज कब करी गई थी? 1922 में करी गई थी। और दयाराम साहनी ने, ठीक है, दयाराम साहनी ने जो किसकी खोज करी थी? सिंधु सभ्यता की खोज करी थी। अब यहां से आपका पूछ सकता है अमलानंद घोष ने, ठीक है, कालीबंगा की खोज किसने करी थी? अमलानंद घोष ने जो है कालीबंगा की खोज करी थी। उन्होंने, माफ करें, ये भी याद रखें, दयाराम साहनी ने 1921 में सिंधु सभ्यता की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर 27 है, अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी का निर्माण कब किया गया था? अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी का निर्माण कब करवाया गया था? ऑप्शन आपके हैं 1526, 1590, 1571 या फिर 1600 ईस्वी में। बिल्कुल राइट और दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। 1527 में, माफ करें, 1571 में जो है अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर 28 है, चीन देश की राजधानी क्या है? What is the capital of China country? Huang, Huang, Beijing या इनमें से कोई नहीं। अब भैया माफ करें, चाइना के अजीब अजीब से नाम होते, ठीक है, अब ऐड करने में थोड़ी सी तकलीफ हो, दिक्कत होती है, तो जो भी मेरे, ठीक है, जो भी टाइप हुआ तो मैंने कर दिया। इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही दोस्तों, बीजिंग जो है। अब याद रखें, ये इस क्वेश्चन में इसलिए ऐड नहीं करा, आपको सभी को पता होगा। अब याद रखें जो विंटर ओलंपिक होंगे, ठीक है, जो 23 से आपके समर ओलंपिक स्टार्ट हैं, जो विंटर ओलंपिक होंगे चीन के कहां पर होंगे? बीजिंग शहर में होंगे। इसलिए क्वेश्चन याद करा गया, बीजिंग आपको याद आ जाए, बीजिंग से आपको विंटर ओलंपिक याद रखने हैं जो कि ठंड में होंगे। क्वेश्चन नंबर 29 है, कर्नाटक में कौन सी भाषा बोली जाती है? अब कर्नाटक आपका इंपॉर्टेंट राज्य है। Which language is spoken in Karnataka? Malayalam, Tamil, Kannada या फिर तेलुगु। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। अब सभी भाषा आपकी साउथ की है, ठीक है, साउथ से रिलेटेड है और साउथ से आपका क्वेश्चन पूछ सकता है नॉर्थ में, ठीक है, नॉर्थ में जो भी राज्य है हमारे, हिमाचल आ गया, जम्मू आ गया, इसमें से आपकी पूछ सकता है कर्नाटक की लैंग्वेज कौन सी है। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, कन्नड़ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस आपका है, भारतीय अंतरिक्ष प्रयोगशाला एवं इसरो का मुख्यालय कहां पर स्थित है? ये आपके दो नाम है और दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों एक ही आपकी जगह पर आते हैं। तो इसरो का मुख्यालय आपको पता है कहां पर स्थित है, जल्दी से बताइए कहां पर स्थित है? बेंगलुरु में स्थित है, इसलिए इसे स्पेस सिटी भी कहा जाता है। और भारतीय अंतरिक्ष प्रयोगशाला जो है ये भी आपकी कहां पर स्थित है? बेंगलुरु में स्थित है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला जानवर कौन सा था? Who was the first animal to go into space? Bharat में, माफ करें, भारत ने अंतरिक्ष में भेजा गया पहला जानवर कुत्ता था, चूहा था, बिल्ली थी या फिर बंदर था। तो याद रखें ये आपकी एक प्रकार की कुत्तियाँ थी, तो डॉग में इसे ऐड करा रहेगा, ठीक है। इसका नाम क्या था? इसका नाम था लेकिया, ठीक है, लेकिया या लीकिया करके कुछ था, ठीक है, एक प्रकार की क्या थी? कुतिया थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, चार मीनार कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट होमवर्क के लिए रहने वाला है, आपको इसके निर्माता का नाम बताना है। चार मीनार कहाँ पर स्थित है? ये आपकी हैदराबाद पर स्थित है, बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। आपको बताना है चार मीनार का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें। और गर्मी बहुत है, ठीक है, गर्मी बहुत है, वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा तंगी होती है, तो इतना तो कर ही सकते हो, ठीक है, एक लाइक और शेयर तो कर ही सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके सामने है, लौह स्तंभ कहाँ पर स्थित है? Where is the iron pillar located? लौह स्तंभ जो है ये कहाँ पर स्थित है? दिल्ली, हैदराबाद, बेंगलुरु या फिर लखनऊ? जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में आंसर। बिल्कुल से ऑप्शन नंबर ए जो भी दोस्त बता रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर बता रहे हैं, दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, अब क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है। राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाला करने वाली चिड़िया के समतुल्य है। जो राज्यपाल होता है ये सोने के पिंजरे में निवास करने वाली, ठीक है, सोने के पिंजरे में रहने वाली एक अमूल्य, ठीक है, सम, ठीक है, समतुल्य यानी एक मूल्य चिड़िया है। यह कथन किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, सरोजनी नायडू या फिर राजकुमारी अमृत कौर। फिर से सुन लें, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली एक चिड़िया के समतुल्य है, ये कहा था option number B, option number C Sarojini Naidu ने, और ये पहली महिला राज्यपाल थी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, विजय स्तंभ या फिर कीर्ति स्तंभ कहां पर स्थित है? विजय स्तंभ या फिर कीर्ति स्तंभ कहां पर लोकेटेड है? दिल्ली, हैदराबाद, चित्तौड़गढ़ या फिर पटना।
तो बिल्कुल से ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा चित्तौड़गढ़ में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 36 है, एफिल टावर कहां पर स्थित है? Where is the Eiffel Tower? यहाँ पर एफिल टावर के हो सकते हैं, ठीक है, एफिल के स्पेलिंग गलत हो, ठीक है। तो एफिल टावर आपका कहां पर स्थित है? पेरिस में, न्यूयॉर्क में, लंदन या फिर वॉशिंगटन। तो इन सभी स्टेट में, ठीक है, माफ करें, इन सभी लोकेटेड पर या फिर लोकेशन पर शहरों में कोई ना कोई इंपॉर्टेंट जगह जो है वो आपके एग्जाम में पूछी जाती है और इसका सही आंसर रहेगा option number A Paris. Question number सताइस, माफ करें सैंतीस, स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहां पर स्थित है? Where is the Statue of Liberty? Paris, New York, London, London या फिर वॉशिंगटन डीसी। बिल्कुल से ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर रहेगा स्टैचू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 38, चौसा का युद्ध कब हुआ था? चौसा का युद्ध कब हुआ था? 26 जून 1540, 1539, 1534 या फिर 1535 में। अब चौसा का युद्ध याद रखें हुआ किसके बीच था, ठीक है, एक तो आपको हुमायूं याद रखना है, कौन था ये हुमायूं, कौन था जल्दी से बताइए। हुमायूं था आपका मुगल वंश से। फिर आपको याद रखना है शेर शाह सूरी, शेरशाह सूरी के बीच, ठीक है, हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच जो है चौसा का युद्ध हुआ था मुगल काल में, ठीक है, मुगल काल में एक ही राजा था शेरशाह सूरी जिसने जो है मुगल साम्राज्य को हराया था। अब ये आपका चौसा का युद्ध जो हुआ था ये पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था। कब? 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस को हुआ था। दो युद्ध हुए थे हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच, दोनों का दोनों में, ठीक है, दोनों के दोनों में हुमायूं जो है हार गया था। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, नर्मदा और ताप्ती कौन सी पर्वत श्रृंखला से बहती हैं? नर्मदा और ताप्ती कौन से पर्वत श्रृंखला से बहती हैं? Narmada and Tapti flow to get which mountain range? Satpura और विंध्याचल, विंध्याचल और शिवालिक, शिवालिक और सतपुड़ा, धौलाधार पर्वत और शिवालिक पर्वत। तो इसका राइट आंसर रह जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सतपुड़ा और विंध्याचल से, ठीक है। नर्मदा और ताप्ती जो है सतपुड़ा और विंध्याचल से पर्वत से जो है बहती हैं। क्वेश्चन नंबर 40 और लास्ट क्वेश्चन है, भारत की किस क्षेत्र में चाय और कॉफी दोनों साथ साथ में उगाई जाती हैं? तो चाय का आपको पता होगा सबसे अधिक उत्पादन कौन सा राज्य करता है? केरल करता है, कितने? 58 के परसेंट। फिर आपका कर्नाटक आ जाता है, कर्नाटक करता है करीबन 23% के आसपास, तो ये कितना बन गया, ठीक है, ग्यारह तीन पाँच छः सात आठ, इक्यासी परसेंट। तो इक्यासी परसेंट का कॉफ़ी का उत्पादन, ठीक है, इक्यासी परसेंट कॉफ़ी का उत्पादन आपके साउथ के दो स्टेट करते हैं, ठीक है, साउथ के दो स्टेट करते हैं, तो हो सकता है चाय का उत्पादन भी कर सकते हैं, ठीक है। ये कि याद रखें पूर्व, जो पूर्व का आसाम है, आसाम में चाय की सबसे ज़्यादा खेती की जाती है, पर कॉफ़ी की बड़ी कम की जाती है, ठीक है। तो यहाँ से आप तुक्का लगा सकते हो, यहाँ से क्वेश्चन आपका थोड़ा लॉजिकली एग्जाम में पूछेगा। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण भारत में चाय और कॉफी का दोनों का उत्पादन जो है दक्षिण भारत में किया जाता है। अब चलिए आप जल्दी से बताइए चालीस में से आपके कितने सही थे। जितने भी क्वेश्चन आपके सही होते हैं कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है। वीडियो आपको कैसी लगी तो भी आपको बताना है, अच्छी लगी तो भी आपको लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।